आपको बताने जारा हुँ यह जो इसकीट बनवी हुई है आपकी जंग नहीं तुल है आपक्ते इसो पानी तर्वेसल पर ट्रांस्फर करता यह जो ऴैसल आपने देख रहे हैं यहLož Valley ओवार इसका ब्रैंड Chanel Buai Hasta a pide in it tods यह वेशल डो वैसल इसमें सब्सक्राइब्स ट्राइब यह वैसल में क्या होता है इसको में मिडिया मुल्टी मिडिया बैसल बोलते है इसमें एक में सैंड फिल्टर होता है और एक मेंazon फिल्टर होता है और इसके बाद हम लोग आते हैं इस पर आते हैं सर यह जो आप जम्बो देख रहे हैं यह प्री फिल्टर होता है सर यह प्री फिल्टर क्या होता है फाइफ माग रहे हुं तो कि हमारी जो केमिकल होता है उसको वो क्लियर करता है ना सर और यह जो पैनल आप देख रहे हैं यह होता है अपना रा वाटर आरो आरो का जो कंट्रोल पैनल है यह कंट्रोल पैनल होता है इसी सही ऑपरोट अपरेट होता है और यह दो मीटर दीख रहा है यह रोटा मीटर है सर ना एक में आपका फ्रेश वाटर का शो होता है और एक में आपका होता है रा वाटर शो होता है इ यह जो पाइपे देख रहे हैं ना सर यह सारी पाइपे हम लोग यूपीवीस लगा के देते हैं सर यह पाइप जो लगा है हम वो यूपीवीस ही पाइप है और सर यह जो आप बैक सैड में जो देख रहे हैं यह SS है यह मेम्रेन का हाउजिंग होता है सर इस पर हमारी जो मेम् डूजिंग पम्प है कि इसमें हम लोग डूजिंग लिक्विड डालते हैं यह दोजिंग पॉंप है और इसमें एक प्लांट और देख रहे हैं आप जूड़ी सी जैसे कस्टमर कोस्ट अप्टिमाइज के लिए बोलता है जैसे मुझ कुछ फ्लांट बोलते हैं कई लों कि सस्ता प्लांट चाहिए तो यह जो वड़ान्ट आप आप देख रहा होंगे दोनों कंपरीजण में आप यह व्लांट बहोंगे तरन इसमें में मैंद आपको बताया था उसे जो इस्टेंड इसीट वही है और यह पंप लगा हो है सर यह CRI की जगा दूसरा पंप है तो थोड़ी से हमको कॉस्प में थोड़ी से प्राइस ऑप्टिमाइज हुजाती है कि दोनों प्लांटों में काफी फर्क है इसका प्राइस का है यह जो प्लांट आती है सर एक पैतालिस के आती है एक लाग पैतालिस ज्यारू गए कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कि लाए और हां बेल आइकन दवाना ना बोले जब तक आप आप बेल आइकन नहीं दबाते जो भी हमारी वीडियो अप्रोड़ोट होती इसकी नोटिविशन आपके पास नहीं पोचती आज का बिसनेस आइडिया से बिलकुल अ अगर आप देखी सकते हैं तो फ्रेंड्स यह वाला जो प्रोड़क्ट है इसकी हर पांच मिल्ट में डिमांड पड़ती है कोई ऐसा बंदा नहीं होगा जिसको जरुत नहीं पड़ती क्या जिसकी जरुत नहीं पड़ती पानी जल ही जीवान है और यह सर्दी हो गर्मी हो गाओ हो शेर हो बच्चा हो बुड़ा हो बिमार हो चाहे स्वास्त हो हर आदमी को इसकी जरूरत पड़ती है तो व्रेंड्स यह बिजनेस हमेशा के लिए चलने वाला है फड़ा पर इस बिजनेस को अगर आपने करना है तो इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख अपनी कंपनी का नाम बताई और हमारी जो कंपनी है वो स्री इंटरपाइस के नाम से जो की भिलाई 36 गड़ पे है हमारे फुट पोसेसिंग मशीनों की मैनिफेक्ट्रिंग होती है जैसा कि हमने पहले और जो वीडियो उसमें भी अपनी मशीनों के बारें बताया हुआ है आज हम आपके लिए जो प्रोड़क्ट लेकर रहा है वह आरो वाटर प्यूरिफायर है यह जो मशीनरी आप देख रहे हैं यह क्या पानी प्यूरिफाय करती है हम लोग जैसे मार्केट में 20 लिटर जार जो सप्लाई करते हैं जैसे कि जो साधी बया में आपने देखा होग होता है और हर एक शॉप में आपने देखा होगा कि आज सब 20 लेटर जार ही बेस्ट क्योंकि हर को यह आरो एफॉर्ड नहीं करता है इसलिए वह पानी खरीद के पीरते हैं तो वह जो पानी जो सप्लाई होती उसका जो प्रोड़क्शन होता है इस प्लांट से होता है जो प हमसे पांट को का पाणी कर सकती हर जगे पानी यह बहुता है जैसे हमारा यह जो वैसल आप देख रहोंगे जो नीले बड़े-बड़े जैपने जो वैसल देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं मल्टी मिडिया वैसल बोलते हैं इसका वर्क क्या होता है कि इस वैसल में आपको एक में अपने को कार्बन डालना पड़ता है कार्बन हो गया और इसमें आपका होता है सेंड ठीक है इसको सेंड फिल्टर बोलते हैं उसको का होते हैं और कैमिकल है कुछ कुछ जैसे आपने देखते हैं कि पानी हर जगा अलग अलग होता है तो हर इसमेल आते रहते हैं तो वह सब इसके बाद आपका जो प्रेशर पॉने के बाद जो हमारा लाइट वाटर है वह हमारे दूसरी टैंक पर जाके स्टोर होता है इस पानी गता है यह प्याइव पनी क्या होता है अपना प्रसेण अपना ढूंड ले वल करते चले कि तो 30% 40% जो light water होता है जो पीने योग्य होता है वो पानी purify होता है और वो store होता है जिसको हम लोग पीते हैं सर इस plant को लगाने के लिए कितना हमाना पड़ेगा हमें इस plant को लगाने के लिए सर यह plant हमारे यह दो variation में बनती है यह जो आप प्लांट देख रहे हैं सर यह एक लागपैसाट हजार रुपय कहा है यह इसकी प्राइस हम लोग एक लागपैसाट हजार रुपय में सेल होती है तो लगाने के लिए करेंगे अपना सील कर देंगे तो हमको फिर उसमें ना पड़ता है जैसे आपन एक लिटर का बोतल देखते हैं वह सील पैक होता है वह खुद का ब्रैंड हो गया इस वजह से उसमें लाइसेंस की डिमांड रहती है यह डबा जो अपन किसी को देते हैं तो विदिन चोबीस से अर्टालीस घंटे बाद यह दबा खाली हो कि हमारे प करना पड़ता है फस्ट ऑफ फसली तो हम देखते हैं कि जैसे आपने प्लांट लगाया जो भी नौर्मल सी बाद अपने लगा तो आपके फेस्वेलू से आपको जानने वाल इतने सारे लोग मार्केट में निकल जाते हैं कि उनको पता चलेगा कि हमारा संबंधी विजनेस लोग किया है वह भी पानी लिना चाहता है वह तो सबसे पहले वह आपके पास आ गया और दूसरा आपन देखेंगे कि इसमें जितने भी कॉंप्लेक्स हो गया है ना जो कमर्शाल काप्लेक्स होते हैं दुकाने होती है उनको सब को पानी की नीड होती है तो वहां पर आप पानी सप्लाई करते हैं उनको पानी की नीड रहती है और दूसरा नियर भाई आपके आसपस सीटी में जितने भी टैंट हाउस होते हैं पानी सप्लाई की जोरत पड़ती है आप सारे टैंट हाउस से कॉंटेक्ट कर लीजिए ऑस्पिटल सेक्टर हो गया आपका इवन डुप्लेक्स हो गया यह फ्लैक्स फ्लैट जो गया जितने भी फ्लैट होते हैं फ्लैट सिस्टम में भी सब के सब आच चली इतने रश्में कि उनको आरो छोटा आरो लगा नहीं सकते लगाते तो मेंडरेने जाद आता है इसलिए वह जार खरिद के पीते हैं वहां पर भी चीजिए सेल होती है सर ऐसे भी हो सकता है जैसे हम किसी से 30 रुपे का खरीज रहें 40 का खरीज रहें तो हमसे पानी वह क्यों खरीज़े काम कु आपको मैं बताना चाहतों कि यह मत सोचो कि अगला अगर 20 का जग दे रहा है 30 का जग दे तो आप उसी रिट में दे कोई बात दो पैसे आप कम कीजिए जब आपका पानी पसंद आ जाएगा आपकी सर्विस अच्छी लगे कि तो आप भी सेम रेट में बिल्कुल बिल्कु सर्विस आप अच्छी दोगे तो आप जो रेट भी बोलो को रेट देगा आपको यह सर्विस और बिजनेस है सर इसमें को हमेसा क्या लगना पड़ता है कस्टमर का जैसे हम साधी का ओडर ले लिए अप साधी में आप समय पर पानी नहीं पहुंचा तो फिर आपकी सर्वि अपने अच्छी रखे आप सर्विस के लिए पावर सप्लाई कितने चाहिए फिर इसके लिए पावर सप्लाई सर इसमें अपने को सिंगल फेस ऑपरेटेट है यह जो मशीन अपने बनाया हुआ है यह आरो की मशीन टोटल हमको धाई एच्पी की बिजली कंजियूम करती है इसमें लगते है और अघर जिसको थंडा पानी सप्लाई करना च्रिल्ड बार होता वो सप्लाई किसी को करना को इसे लिए चीलर आता है जो ऑन्लाइन चीलर होता है जो पानी कंटीनि एक घंटे में थंडा करतेसर वो आपके फिवाटर ही यहां स्रूशल्म् फिर्टु तो कितने दिनहों तक इनको बदलना पड़ता है इस प्रीफिल्टर नीले आपका प्रीफिल्टर देख रहा है इससे प्रीफिलटर को क्या करना पड़ता है हमको हर 8-10 के प्राब्लाम कि प्रीफिक्ष्ण पर गड़न हो नहीं होगा क्योंकि इसको क्या करेखाए ईसलिए दो मैं नहीं कि नहीं आप observeक सब्सक्राइब खीनद मेंधर नहीं करते रहींगे तो आपका अलन्हें रहता आप कि मेजर प्रब्लम को यह सब सबसे जाएदा ध्यान है यह बात यह सब देने यह को मैंこちら यह बट यह हुआ हम फायदा होता है कि हामारे मैं में में क्या होता है कि अपान में केल्सियम है और बहुत सारे केमिकल है और दूसरा इस पीपी फिल्टर को चेंज करना दो से तीन में यह दो आपको मेनेजमेंट हमेशा ध्यान देना है कि यह दोनों चीज को आप प्रॉपर वेपे करते रहेंगे तो आपका प्लान लॉंग लाइफ चलेगा इस प्लान को लगाने के लिए हमाई को च्रूट पड़त है तो इसको प्लान को लगाने के लिए किसी ट्रेणिंग की ज़रत पड़ती है ट्रेणिंग की जरत पढ़ती है सर जैसे हम केसी भी नई चीज को चालू करते हैं हमको जानकारी नहीं होती है उसके लिए हमारा टेगनीशन आपके आंशीन लगाने आता है वो आपको सारी चीजों की जैन कारी देगा कि is coach कैसे operate करना हैナ N Find a कैसे चलाना वो ड्रेनिंग हम लोग देते हैं । और तो और हम जब भी आइसे जाते हैं हमारा careless आता है वो कस्टमर के mobile पे ही नर को विडियो बनवाता है कि sir इसको March कैसा करना वहां पर वह सारी जानकारी देगा वह वीडियो रिकॉर्ड हम हमेशा कस्टमर को दे देते हैं उसे फायदा क्या होता है ना सब कभी कोई अन्नोन बंदा भी महां पर जा रहा है या आप अब लेबल हमेशा नहीं हो पाता किसी और को समझ नहीं है तो हमको कॉल करने से पहले अगर वह वीडियो अच्छे से देख लेगा तो उनको सारी चीज़ें वहीं पर समझ में आ जाती है बाकि उसके बाद कोई दिख्का राई तो हमको कॉल कर सकता है तो उसका चार्ज को करना पड़ेगा आपको करोगे जो या मसीन जो प्लान लगाएगा उनको करना पड़े लोग हम लोग इसमें सर चार्जिस लेता है इस्टॉलेशन का चार्ज होता है क्योंकि यहां से बंदा जाता है एक दिन दो दिन उनको जाने का लग जाता है इस्टॉलेशन चार्जिस पर रहता है